नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel VK creation पर। तो आइए दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि Coral Draw क्या होता है, I mean what is Corel Draw. जी हाँ दोस्तों, Coral Draw क्या होता है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल VK creation graphic को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हाँ दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा कि Coral Draw क्या होता है। Coral Draw एक ऐसा प्लेटफॉर्म होता है जिसके ऊपर हम कोई भी डिजाइनिंग बना सकते हैं, जैसे कि कोई भी पोस्टर की, कोई भी पॉम्पलेट्स की, कोई भी स्टिकर की, कोई भी विजिटिंग कार्ड की, I mean कोई भी ऑल प्रिंटिंग जॉब, कोई भी हम किसी भी तरह की प्रिंटिंग का काम हम Coral Draw के अंदर कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, Coral Draw एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसके ऊपर हम अपने डिजाइनिंग को एक कागज़ के ऊपर, I mean किसी भी डिजाइनिंग के ऊपर हम फोकस करके एक ऐसा क्रिएशन तैयार कर सकते हैं जो हमें एक आकर्षक दिखाई देने में सहायक होता है। जैसे कि हम कोई भी कैलेंडर बना सकते हैं Coral Draw के अंदर, जैसे कि हम कोई पम्पलेट्स बना सकते हैं, I mean sticker, यानी कोई भी डिजाइनिंग हम Coral Draw के अंदर बना सकते हैं। तो आइए दोस्तों, हम आपको एक छोटी सी झलक दिखाते हैं कि Coral Draw के अंदर हम क्या क्या टूल होते हैं और क्या क्या यूज़ होता है इसके अंदर। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम आपको बताते हैं, ये ऊपर वाला जो एरो का निशान है ये पिक टूल है, जिसकी मदद से हम किसी भी चीज़ को उठा सकते हैं और कहीं भी हम इसको रख सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, उसके बाद में ये होता है रेक्टेंगल, यानी कि मैं मोटे मोटे जो टूल्स होते हैं दोस्तों उसके बारे में आपको मैं बताऊंगा, जिससे आपको आसानी हो सके कोई भी डिजाइनिंग बनाने में, कोई भी डिजाइन या किसी भी तरह की कोई भी स्टिकर या यानी कि कोई भी डिजाइन हम बनाने में सहायक हो ज़्यादातर। तो ये देखिए दोस्तों, ये है हमारा रेक्टेंगल टूल्स, ये हम ले लेते हैं एक बार, यानी कि इस प्रकार से हम रेक्टेंगल ले लेते हैं, उसके ऊपर हम डिजाइनिंग बनाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों, सबसे पहले ये हमने रेक्टेंगल लिया, उसके बाद में यह होता है दोस्तों टेक्स्ट टूल। आप लोग देख सकते हैं ये टेक्स्ट टूल है, ए का जो आइकॉन है इसका मतलब है ये टेक्स्ट टूल है, और इसकी शॉर्टकट कमांड होती है दोस्तों एफ एट। तो उसके बाद में इस रेक्टेंगल के ऊपर हम ये होते हैं दोस्तों, इस साइड में आप देख सकते हैं ये हमारे होते हैं कलर प्लेट्स, और इसके ऊपर हमारे ये रंग होते हैं, यानी कि कोई भी रंग हमें यूज़ करना है तो हम इन जो टूल्स होते हैं, रंग टूल यानी कि कलर टूल होते हैं जो, इसकी मदद से हम बना सकते हैं या भी कोई भी कलर फिल कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, जैसे मैं आपको एक बार करके दिखाता हूँ, इस रेक्टेंगल के अंदर हम ये येलो वाला रंग फिल कर लेते हैं। तो सिंपल सा है दोस्तों, ये हमारे माउस के लेफ्ट क्लिक से हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। ये देखिए दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं ये हमारा येलो कलर इस रेक्टेंगल टूल रेक्टेंगल के अंदर हमारा आ चुका है। उसके बाद में हम इसके ऊपर कोई भी टेक्स्ट लिख सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, ये ए का जो आइकॉन है ये टेक्स्ट टूल है, इसकी मदद से हम इसके ऊपर कोई भी टेक्स्ट लिख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वही हमारा जो माउस है, माउस का जो लेफ्ट जो हमारा बटन होता है उसकी मदद से हम इस पर क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद में हमारा जो है ये टेक्स्ट टूल एक्टिवेट हो चुका है। उसके बाद में हम यहाँ पर लिखते हैं, जैसे मैं आपको एक बार लिख के दिखा देता हूँ, विक्रम विक्रम, उसके बाद में एडवर्टाइजर, ये हमने लिख दिया। उसके बाद में हम इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, यानी कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था ये हमारा जो है पिक टूल है, तो इसकी मदद से हम इसको घटा या बढ़ा सकते हैं, यानी कि छोटा या बड़ा कर सकते हैं। तो उसके बाद में हमने ये पिक टूल है जो इसको एक्टिवेट किया। उसके बाद में हमें इसका जो ये कॉर्नर को पकड़ के हम हमारा जो माउस है उसके लेफ्ट बटन की मदद से इसको बड़ा कर देते हैं। ये देखिए दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं ये हमारा बड़ा हो चुका है। उसके बाद में हम इसके ऊपर डबल क्लिक करते हैं। उसके बाद में हमारा जो कीबोर्ड होता है उसकी मदद से कंट्रोल ए कर देते हैं, या हम यहाँ पर इसको हमारा जो माउस होता है उसका लेफ्ट क्लिक यहाँ पर करते हैं। उसके बाद में क्लिक कर, कर, करते रहे। उसके बाद में इसको इस साइड में यानी कि लेफ्ट साइड में हम इसको ऐसे क्लिक कर देते हैं। उसकी मदद से हमारा होता क्या है, यानी कि हमारा जो टेक्स्ट है लिखा हुआ हमने जो भी वो पूरा पूरा हमारा सिलेक्ट हो चुका है। यानी कि मैंने आपको दो तरीके बताए हैं। पहला तरीका तो ये कि हमारा जो कीबोर्ड होता है उसके कंट्रोल प्लस ए की मदद से हम एक बार में पूरा पूरा सिलेक्ट कर सकते हैं। और दूसरा हमारा जो तरीका था वो हमारा जो माउस है उसका लेफ्ट क्लिक दबाए हुए और लेफ्ट की तरफ इसको थोड़ा सा पूरा का पूरा क्लिक कर देते हैं। तो उसकी मदद से हमारा होता है क्या, यानी कि दोनों का तरीका सेम ही है, यानी कि हमारा जो टेक्स्ट है उसको पूरा का पूरा सिलेक्ट करना, यानी कि दोनों का तरीका सेम है, बस तरीका अलग अलग है। उसके बाद में हम कंट्रोल प्लस बी उसकी मदद से इसको टेक्स्ट को थोड़ा सा बोल्ड कर लेते हैं। या फिर दूसरा तरीका मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि एक बार हम इसको कंट्रोल जेड करके दोबारा से उसी पोजीशन पर ले आते हैं। जी हाँ दोस्तों, कंट्रोल जेड का मतलब होता है हमारा जो पहले वाली जो कमांड थी सेम उसी कमांड पे बैक जाना, और इसकी जो शॉर्टकट कमांड है दोस्तों वो है कंट्रोल प्लस जेड। जी हाँ दोस्तों, इसका मतलब होता है आंडू।
आंडू का मतलब उसी पोजीशन पे बैक जाना। और दूसरी कमांड दोस्तों मैं आपको बताऊंगा, ये ऊपर आप एरो का निशान देख सकते हैं, इससे भी आप आंडू हो सकते हैं, यानी कि बैक जा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, और ये होता है इस साइड में आप देख सकते हैं, ये है रेडू, यानी कि उसी पोजीशन पे आगे जाना। और ये होता है आंडू, इसका मतलब होता है उसी पोजीशन से पीछे की तरफ जाना। जी हाँ दोस्तों, उसके बाद में यहाँ पर क्लिक किया और उसके बाद में कंट्रोल ए किया, उसके बाद में ये देखिए दोस्तों बोल्ड, यानी कि कंट्रोल प्लस बी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ आता है कंट्रोल प्लस बी, यानी कि कंट्रोल प्लस बी की मदद से भी आप इसको अक्षर को यानी कि टेक्स्ट को बोल्ड कर सकते हैं। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद यानी कि माउस के लेफ्ट क्लिक को क्लिक करके भी आप इसको बोल्ड कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यानी कि मैं आपको दो दो तरीके बता रहा हूँ, जो आपको उचित लगे, जो आपको ठीक लगे, उस हिसाब से आप इसको कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, उसके बाद में ये हमारा हो गया यहाँ पर। उसके बाद में दूसरी कमांड मैं आपको बताऊंगा, यानी कि कोई भी बैकग्राउंड हम इसके अंदर फिल कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों मैं आपको लेके चलता हूँ यहाँ पर डेस्कटॉप के ऊपर। उसके बाद में हम यहाँ पर लेते हैं कोई भी पिक। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक वॉलपेपर रखा हुआ है दीपावली का। तो चलिए दोस्तों मैं आपको इसी को इसके अंदर फिल करके दिखाता हूँ। तो उसके बाद में हम इसको लेके चलते हैं Coral Draw के ऊपर। ये आ गया हमारा। उसके बाद में इसको हम यहाँ पे रख लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं दीपावली का हमारा पोस्टर है, यानी कि हमारी जे पी जी फाइल है। कोई भी फोटो हम इसके अंदर कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो उसके बाद में दोस्तों ये हमारा येलो कलर है। अब हमें इस येलो कलर की कोई ज़रूरत नहीं है, तो क्योंकि इस दिवाली के जो पोस्टर के अंदर पहले से ही हमारा जो बैकग्राउंड येलो है। जी हाँ दोस्तों, अब इसको हम जो बैकग्राउंड है इसकी दोबारा से हम नन कर लेते हैं। और इसकी शॉर्टकट कमांड दोस्तों आपको मैं बताऊंगा। ये देखिए आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो कलर्स पैलेट्स है इसके अंदर ये क्रॉस का आइकॉन आपको दिखाई दे रहा होगा। इसके अंदर हम क्या इसका यूज क्या होता है मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि जो हमने ये जो हमारा जो बैकग्राउंड है हमने जो तैयार किया था रेक्टेंगल, इसके अंदर जो हमारा कलर फिल किया हमने येलो, इसको हम हटा सकते हैं, यानी कि हम इसको डिलीट कर सकते हैं। तो उसका जो शॉर्टकट कमांड मैं आपको बताऊंगा, जो हम माउस माउस के हमारे जो लेफ्ट क्लिक है उसकी मदद से हम इस क्रॉस वाले आइकॉन के ऊपर क्लिक करते हैं। जैसे हम क्लिक करते हैं उसके बाद में हमारा यहाँ से जो है कलर जो हमने फिल किया था वो हट गया है। जी हाँ दोस्तों, इसकी यही एक जो है सहायता होती है इसकी कि हम इसकी इस टूल की मदद से हम कोई भी कलर फील होता है उसको हम हटा सकते हैं या डिलीट कर सकते हैं। उसके बाद में ये हमारा पिक टूल, ये देखिए आप लोग देख सकते हैं पिक्चर, इस पिक्चर को हम इस आइकॉन के अंदर कैसे डाल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों ये बताता हूँ आपको। तो इसकी शॉर्टकट कमांड है दोस्तों, इसके ऊपर हमने क्लिक किया, उसके बाद में माउस के राइट बटन की मदद से आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं पावर क्लिप इनसाइड। जी हाँ दोस्तों, पावर क्लिप इनसाइड क्या होता है मैं आपको बताऊंगा।
तो ये दोस्तों इसको हम यहाँ पर क्लिक करते हैं, यानी कि माउस के लेफ्ट क्लिक करते हैं, उसकी मदद से ये एक एरो इस तरह का निशान आ गया है। तो इसका मतलब है दोस्तों कि ये जो हमारी पिक है ये हमें किस जो रेक्टेंगल है किसके अंदर हमें इसको फिल करना है। तो ये दोस्तों हम इसे इसके अंदर फिल करना है रेक्टेंगल के अंदर। तो इसके ऊपर हमने ऐसे क्लिक किया, उसके बाद में हमने जो माउस है माउस के राइट यानी कि लेफ्ट सॉरी दोस्तों लेफ्ट क्लिक किया माउस का और इसके अंदर हम ऐसे क्लिक कर देते हैं। ये देखिए दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये पिक हमारी इस साइड में यहाँ पर थी, ये पिक अब हमारी इस रेक्टेंगल टूल के अंदर फिट हो गई है। अब इसको हमें सेट करना है, तो सेट हम कैसे करेंगे इसको बताते हैं हम आपको। उसके बाद में ये देखिए दोस्तों आप लोग देख सकते हैं हमारा ये ये एडिट पावर क्लिप यहाँ पर आ गया है। ये हमारा जो पावर क्लिप किया था उसी की ये जो है टूल्स है और इसका यूज़ क्या होता है मैं आपको बताऊंगा। इसका मतलब है दोस्तों हमें ये जो एडिट पावर क्लिप है इसका मतलब है इसको हम एडिट कर सकते हैं अपनी मर्जी के अकॉर्डिंग। तो इसके ऊपर हम माउस के लेफ्ट क्लिक की मदद से क्लिक करते हैं। उसके बाद में ये हमारा उस आइकॉन से यानी कि उस रेक्टेंगल के बाहर हमें दिखाई दे रहा है कि ये कितना बाहर है इसके अंदर और हमें कितना ये चाहिए है इसके अंदर। तो ये दोस्तों हमें यहाँ पर इस एरो के कोन कोने पे हम इसको पकड़ते हैं और कंट्रोल शिफ्ट की मदद से शिफ्ट शिफ्ट बटन दबाते हैं हम और शिफ्ट बटन की मदद से हम इसको पूरा का पूरा प्रॉपर हम इस रेशो के अंदर फिट करते हैं। तो देखिए दोस्तों कितना बेहतरीन तरीके से ये हमारा फिट हो गया है इस रेक्टेंगल के अंदर। और उसके बाद में हम ये यहाँ पर ये देखिए आप स्टॉप एंडिंग कॉन्टैक्ट्स, तो इसका मतलब है दोस्तों अब इसके ऊपर हम माउस के लेफ्ट क्लिक को क्लिक करते हैं तो ये देखिए दोस्तों इसके अंदर पूरा का पूरा फिट हो गया है। उसके बाद में दोस्तों हम ये टेक्स्ट जो है अपने हिसाब से इसको सेट करना होगा। ये देखिए दोस्तों हम इसको इतना सा यहाँ पर सेट कर देते हैं और इसको रख लेते हैं यहाँ पर। ये देखिए दोस्तों कितना बेहतर तरीके से हमारा बन गया है। उसके बाद में हमें यहाँ पर इस टेक्स्ट के नीचे कोई भी हमारी ईमेल आईडी इसके ऊपर हम डाल सकते हैं। जैसे हम डालते हैं V K advertiser at the rate Gmail dot com. उसके बाद में ये हमारा हो गया। उसके बाद में हम इसको पूरा का पूरा क्लिक करते हैं। उसके बाद में कंट्रोल एक्स की मदद से हम इसको एक बार हटा लेते हैं और उसके बाद में हम यहाँ पर इसको कंट्रोल we की मदद से हम इसको यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं। उसके बाद में इसको हम यहाँ पर रखते हैं और इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों इस प्रकार से हम इसको हमारी ये जो मेल आईडी यहाँ पर आ गई। उसके बाद में दोस्तों हम यहाँ पर इस साइड में यहाँ पर माउस के लेफ्ट राइट क्लिक से हम इसको यहाँ पर पेस्ट करते हैं। उसके बाद में इसको कंट्रोल ए और यहाँ पर हम डाल देते हैं अपना मोबाइल नंबर। ये हो गया। मेल आईडी को हम नीचे डाल देते हैं इस प्रकार से और इसको हम रख देते हैं यहाँ पर और इसको थोड़ा सा और हम छोटा कर देते हैं मेल आईडी को इस प्रकार से। हो गया। उसके बाद में हम ये उसको यहाँ पर रख लेते हैं। तो अब दे, देखिए दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं ये हमारा इस प्रकार से जो टेक्स्ट थे वो तैयार हो चुके हैं। अब आगे का हमारा ऑप्शन क्या है, हम इसको आउटर देते हैं, I mean इसकी आउटर यानी कि स्ट्रोक। तो स्ट्रोक कैसे देते हैं दोस्तों, ये हमारा जो कीबोर्ड के अंदर एफ ट्वेल्व यानी कि एफ बारह जो लिखा होता है ऊपर की तरफ, उसको हम प्रेस करते हैं। उसके बाद में हम इसके ऊपर जाते हैं और उसके बाद में ये जो हो चार पीटी लिखा हुआ है इसके ऊपर हम क्लिक कर देते हैं और ये हमारा ब्लैक कलर आ गया है यहाँ पे। उसके बाद हम इसको वाइट कर देते हैं। उसके बाद में ये देखिए आप लोग देख सकते हैं ये राउंड कॉर्नर हम, ये देखिए दोस्तों इसका मतलब होता है कि मीट्रिक कॉर्नर और राउंड कॉर्नर, और ये देखिए दोस्तों आप लोग देख सकते हैं बेवल कॉर्नर। इसका मतलब है हम अपने अकॉर्डिंग से कोई भी अगर इसकी जो आउटलाइन होती है यानी कि स्ट्रोक होता है उसको हम अपनी मर्जी के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर एक बार रख लेते हैं राउंड कॉर्नर, हो गया। उसके बाद में बिहाइंड फील पे क्लिक करते कर देते हैं और स्केल विद ऑब्जेक्ट, इन दोनों पर हम क्लिक कर देते हैं और ओके कर देते हैं। ये देखिए दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि हमारा जो ब्लैक कलर था उसके आउट साइड में यानी कि स्ट्रोक जो है वो वाइट हो गया है। और सेम कमांड इस पे भी हम कर देते हैं। तो उसके बाद में वही एफ ट्वेल्व और यहाँ पर हम देखते हैं चार, उसके बाद में यहाँ पर वाइट, उसके बाद में राउंड कॉर्नर, उसके बाद में बिहाइंड फील और स्केल विद ऑब्जेक्ट। इसी तरह से हम इसकी भी कर देते हैं दोस्तों। ये हो गए, यानी कि हमने ये तैयार कर दिया। तो देखिए दोस्तों, हमें सिर्फ आपको एक समझाने के लिए ये एक बार रेक्टेंगल के अंदर एक छोटा सा पोस्टर तैयार करके दिखाया है कि इस प्रकार से हम कोई भी Coral Draw के अंदर स्टिकर, पम्पलेट्स, विजिटिंग कार्ड या सोशल मीडिया के लिए ऐड कोई भी तैयार करनी हो तो ये हम Coral Draw के अंदर कर सकते हैं। तो आशा है दोस्तों आज की ये छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी आप लोगों को। अगर पसंद आई हो तो हमारे channel V K creation graphic को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। Thank you दोस्तों।